सबसे पहले एक कटोरा लेना है बड़े साइज़ का, उस पर हम दो कटोरी सूजी डाल देंगे। कटोरी पे ये दो कटोरी है और मेजरिंग कप में ये एक कप सूजी है। सूजी ऐड करने के बाद हम डेढ़ कप दही डालेंगे। दही फिटा हुआ है और फ्रेश दही है। दही डालने के बाद हम सेमोलिना यानी सूजी और दही को अच्छे से मिक्स कर देंगे। मिक्स करने के बाद यहाँ पे हमें पानी की ज़रूरत पड़ेगी, जिसके लिए हम आधा गिलास पानी डालकर इसे अच्छी तरह मिक्स कर देंगे। मिक्स करने के बाद घोल गाढ़ा दिख रहा है, इसमें अभी थोड़ा सा और पानी डालकर पतला बैटर तैयार करेंगे। सूजी पानी सोखेगा, इसलिए थोड़ा सा पानी ज़्यादा रखेंगे। सूजी के घोल को किनारे रख देते हैं और लेते एक चॉपर। उस पर हम कटर लगाकर कट बड़े पीस के टमाटर को डाल देंगे और इसे चॉप्ड कर लेंगे। आप अपने सब सुविधा अनुसार दो टमाटर को चॉप्ड कर लीजिए। मैंने यहाँ पे मीडियम साइज़ के टमाटर लिए हैं। टमाटर को चॉप कर लिया मैंने। अब इसे मैं घोल पे, सूजी वाले घोल पे डाल दूँगी। टमाटर खाली करने के बाद सेम चॉपर पे हम कैप्सिकम, मैंने एक बड़ा साइज़ का शिमला मिर्च लिया है जिसे मैंने अच्छे से चॉप्ड कर लिया और इसे भी मैं सूजी वाले घोल पे डाल दूँगी। आपके पास जो भी मनपसंद की सब्जियाँ हों उसे आप चॉप्ड करें और इस घोल पे मिक्स कर लें। कैप्सिकम चॉप्ड हो गई है। यहाँ पे मैंने मीडियम साइज़ का प्याज को छील लिया है और इसे काट लिया और साथ में मैंने दो मिर्चियों को भी चॉप्ड कर लिया है। प्याज और मिर्ची चॉप्ड हो चुका है, इसे भी हम सूजी वाले घोल में मिक्स कर लेंगे। चॉपर वाले बर्तन पे लगे हुए प्याज को हम पूरी तरह खाली कर लेंगे। खाली करने के बाद सभी वेज को सूजी के साथ मिक्स कर लेंगे। सब्जियों को अच्छी तरह मिक्स करने के बाद इसे हम साइड में रख देंगे और हम करेंगे तड़के की तैयारी।
यहाँ पे मैं अप्पे के सांचे में ही तड़का तैयार कर रही हूँ। मैंने यहाँ पे तीन से चार बड़े चम्मच तेल डाल दिया है। इस पे मैंने जीरा डाला है एक चम्मच, आधा चम्मच राई डाला है।
साथ इसमें दस से बारह कढ़ी पत्ते डाल देंगे और इसे हम तड़का तैयार कर लेंगे। पत्ते और हमारे जीरा और राई को अच्छे से भून लेंगे। यह फ्राई हो चुके हैं। गैस की फ्लेम को हम लो ही रखेंगे और इस बने हुए तड़के को हम घोल के ऊपर डाल देंगे। तड़का लगाने के बाद बचे हुए मसाले को हम स्पैचुला की मदद से निकाल लेंगे।
इसे हम क्लीन कर लेंगे। अगर ये पूरी तरह से क्लीन नहीं होता तो भी कोई बात नहीं। तड़के को हम सब्ज़ी और सूजी के साथ अच्छे से घोल देंगे। अच्छी तरह मिक्स करने के बाद हम देख रहे हैं कि यह परफेक्ट घोल तैयार हुआ है। यदि आपका घोल गाढ़ा हो तो इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर लें। अब यहाँ पे मैं डाल रही हूँ स्वादानुसार नमक। आप अपने स्वाद के अनुसार नमक डाल लें और इसे भी अच्छी तरह से मिक्स कर लें। नमक घोल में अच्छी तरह मिक्स करने के बाद इस पर मैं एक पाउच इनो डालूँगी, यानी फ़ूड सॉल्ट डालने के बाद इसे हम अच्छी तरह से मिला देंगे। फ़ूड सॉल्ट डालने से ये अच्छी तरह से पकने में अच्छी मदद करेगा और अच्छी तरह ये फूलेगा। चम्मच की सहायता से हम अच्छी तरह से चला देंगे, जिससे ये पूरी तरह से खमीर सा उठ जाए। इस पूरी प्रक्रिया में आप ये गोल वाली चम्मच ही यूज़ करें। अप्पे के सांचे को हम गरम करेंगे और इस पर मैं एक चम्मच तेल चारों तरफ़ घुमाते हुए डाल दूँगी। आप देख रहे हैं कि सांचे में अभी भी कुछ मसाले लगे हैं। हम चम्मच से घोल को उठाते हुए थोड़ा थोड़ा सभी खांचों में डाल देंगे। बराबर मात्रा में हम थोड़ा थोड़ा गिराते जाएँगे, जिससे ये पूरी तरह फिल हो जाए। घोल डालने के बाद हम ढक्कन लगा देंगे। इसे तीन से चार मिनट तक धीमी आँच में पकने देंगे। ढक्कन खोल के हम देख रहे हैं कि ऊपर ये उठाया है और साथ में ये अप्पे ऊपर से वाइट वाइट की जगह ट्रांसपेरेंट दिखने लगे हैं, यानी ये पारदर्शी हो गए हैं, ऊपर की तरफ़ से ये पक चुके हैं। अप्पे अच्छी तरह स्टीम से फूल चुके हैं। अब मैं एक चम्मच तेल चारों तरफ़ घुमाते हुए डाल दूँगी। जब हम इसे पलटें तब ये आसानी से पलट जाए और और तेल नीचे पहुँच जाए। हम एक एक करके सभी अप्पे को पलटते जाएँगे और देखते जाएँगे ये नीचे से अच्छी तरह से भुना है कि नहीं, यानी अच्छी तरह से फ्राई हो गया है। हमारे बीच वाले सेंटर के तीनों अप्पे अच्छी तरह से पक चुके हैं, इन्हें हमने पलट दिया है और बाकी सभी अप्पे को हम एक एक करके पलट लेंगे।
पूरे अप्पे को पलटने के बाद इस पर मैं दो चम्मच ऑयल चारों तरफ़ घुमाते हुए डाल देंगे, जिससे ये बढ़िया से सिक जाएँ। और अब इसमें ढक्कन लगा देंगे और दो से तीन मिनट तक पकाएँगे। अब ढक्कन खोलकर हम देख रहे हैं कि ये नीचे की तरफ़ से अच्छी तरह सिक चुके हैं। सभी अप्पे को एक बार और पलट देंगे।
पूरी तरह पलटने के बाद इसे हम एक मिनट तक के लिए और सेकेंगे, जिससे ऊपर की जो लेयर है, जिसमें थोड़ा सा स्टीम की वजह से नमी आ गई है, वो भी अच्छे से क्रिस्पी हो जाएँगे।
पूरे एक मिनट हो जाने के बाद हम ढक्कन खोल रहे हैं। अप्पे दोनों तरफ़ से अच्छे क्रिस्पी हैं। इन्हें अब मैं प्लेट पे निकाल लेती हूँ। प्लेट पे हम इसे ट्रांसफ़र कर लेंगे। आप देख रहे हैं अप्पे बहुत अच्छी तरह से सिके हैं। इंस्टेंट वेज अप्पे तैयार हैं। इसे मनचाही चटनी के साथ सर्व करें। सेम इसी प्रोसेस पे हम बाकी अप्पे को भी बनाएँगे। पूरे घोल से हम इसी तरह अप्पे तैयार कर लेंगे। सेम अप्पे के सांचे पे ऑयल डालेंगे या विदाउट ऑयल डाल के भी एक बार इसे चिकना करके घोल डालें और ढक्कन लगा के इसे फिर से तैयार करें। rawa appe तैयार है। इसे नारियल, मूंगफली की चटनी या फिर सॉस के साथ सर्व करिए। गर्मा गर्म सर्व करें। रेसिपी पसंद आए तो लाइक करें, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करें। फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी में, तब तक के लिए thank you.